नमस्ते दोस्तों, परसुर मेरी बहन रंगोली चंदेल जी ने एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने स्पैसेफिकली कहा था कि जो लोग डॉक्टर्स पे और पुलिस कर्मियों पे अटेक कर रहे हैं, उनको गोली से मात देना चाहिए। लेकिन फारा अली खान जी, जो जो कि यहां का ही का कि जो कि जो कि यहां का ही का करोडों अर्भों में पैसा कमा के हमारी ही कष्टी में चेथ डाल रहे हैं, यहां आप प्रधान मंत्री जीए। कि ग्रियमंत्री जी को आतंकवादी कह सकते हैं, रस्स को कि राष्ट स्वयम सेवा संग है कि दिन रात लोगों की सेवा में लगा उनको आतंकवादी कह सकते हैं, तो इन प्लैट्फोर्म्स का दानरपानी बंद होना चाहिए, मुझा बता है देश और चीजों से जूज रह है, मगर फिर भी भी हाफ तो फांद आ वे तो कम्प्ली दिमालिश इस प्लैटफोर्म्स अन स्टा आर ओन प्लैटफोर्म्स अन सेकिंड मैंने आज पभीता फोगड जी का एक वीडियो जिसमें जिस तरह से उनको हैस किया जार मैं अगैं केंदर सरकार से अपील करती हूँ के जो भी इंसान राष्ट्रवात के लिए आवाज उठाता है उसको इसी तरह से स़ोशित किया जाता है, उसको उसकी नौकरी झीन ली जाते है, कईों का खून किया जाता है, आज अगर बबीता जी को कुछ भी होता है कभी भी कोई दूसरी राश्रुवादी आवाज नहीं उठेगी उनको सुरक्षा परदान की जाए और इसी के साथ हैपी लॉक्डाउन नमस्ते दोस्तों परसों मेरी बहन रंगोली चंदेल जी ने एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने स्पेसिफिकली कहा था कि जो लोग डॉक्टर्स पे और पुलिस कर्मियों पे अटेक कर रहे हैं उनको गोली से मार देना चाहिए लेकिन फाराली खान जी जो सुजैन जी कि बहन है और रिमा कटकी जी काफी प्रतिष्टित निदेशिका है उन्होंने ये जूठा दावा किया कि रंगोली ने मुस्लिम जेनोसाइड के लिए कहा है अगर कहीं भी ऐसा कोई भी ट्वीक मिलता है जिसमें मुस्लिम जेनोसाइड के लिए कहा है तो मैं रंगोली सामन करना चाहती हूं कि जो Twitter जैसे social media platforms हैं जो कि यहां का ही खाके करोडों अर्भों में पैसा कमा के हमारी ही जो है कष्टी में छेट डाल रहे हैं यहां आप प्रधान मंत्री जी को के ग्रिय मंत्री जी को आतंकवादी कह सकते हैं RSS जो कि राष्ट स्वयम सेवा संग है जो कि दि और चीजों से जूज रहा है मगर फिर भी we have to find a way to completely demolish these platforms and start our own platforms and second मैंने आज बभीता फोगर जी का देखा एक वीडियो जिसमें जिस तरह से उनको हैरेस किया जा रहा है मैं again केंदर सरकार से अपील करती हूं कि जो भी इंसान राष्टरवाद के लिए आवाज उठाता है उसको इसी तरह से सोशित किया जाता है उसको उसकी नौकरी चीन झाल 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 झाल